गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि आपका रिजल्ट आ चुका है, बीएड फर्स्ट ईयर का रिजल्ट आ चुका है। बाकी किसी और कोर्स का रिजल्ट भी है तो उसमें भी कोई इशू आता है तो उसके बारे में हम बात करेंगे। तो ये कॉमन इशू मिलेगा सभी के लिए जिसने ऑनलाइन या ऑफलाइन एग्जाम दिए हैं, तो आपके डाउट हम क्लियर कर देते हैं। जो बीएड का रिजल्ट आया है पहले उसकी बात कर लेते हैं। बीएड का रिजल्ट हो या किसी और कोर्स का रिजल्ट हो, जिस सभी में ये इशू आता है तो हम बताएँगे कि उसका क्या रीज़न हो सकता है। तो वीडियो को ध्यान से देखें आप। तो बीएड का रिजल्ट बहुत से बच्चों ने अपना चेक भी कर लिया, जिसने चेक नहीं किया वो चेक भी कर रहे हैं। कल जो मैंने वीडियो डाली थी उसमें रिजल्ट चेक करने का प्रोसेस दिया हुआ था और डायरेक्ट लिंक भी दिया था रिजल्ट चेक कैसे करना आपको। डायरेक्ट लिंक पे क्लिक कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो वहाँ से आप चेक कर सकते हो। फिर भी कोई इशू आ रहा है तो मेरा वहाँ पर व्हाट्सएप ग्रुप भी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो, मेरे को मैसेज करके पूछ सकते हो। अब बात करते हैं जो रिजल्ट आया बहुत से बच्चों का क्या इशू आया, वो रिजल्ट किस प्रकार का, वो मैं आपको दिखाता हूँ, एक सेकेंड। हाँ जी, अब जो रिजल्ट आया, जैसे बच्चे रोल नंबर डालते हैं तो ये मैसेज आपको दिखाई देता है, C R S U U I M S dot com says, क्या कहता है portal, either you are U M C case और यू आर नॉट रजिस्टर्ड. दो मीनिंग है आपके लिए। अब दोनों मीनिंग को अलग अलग में समझना। वो कहता है या तो आपकी यू एम सी है या फिर आप रजिस्टर्ड नहीं हो। अब आपको क्या करना है, बहुत से बच्चे बोल रहे हैं कि हमें तो पेपर ऑफलाइन दिए थे, हमारा भी ऐसा लिखा आया हुआ है, जबकि यू एम सी नहीं बनी। सीधी सी बात है, यदि किसी बच्चे ने ऑफलाइन एग्जाम दिया है, उसकी यू एम सी नहीं बनी है, उसको पता चल जाता है फ्लाइंग आते है, यू एम सी बनाते नहीं बनी है, तो उसका भी ऐसे लिख, लिखा हुआ आ रहा है। जिस बच्चे ने ऑफलाइन पे एग्जाम दिए थे, वार्निंग भी नहीं आई, उसको भी ये लिखा मैसेज आ, आया हुआ है स्क्रीन पर। तो ये बहुत से बच्चों के साथ इशू है, तो उसके मैं रीज़न बता देता हूँ। पहली बात, जो यू एम सी कैंडिडेट हैं उसका क्या है कि यू एम सी हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती। ये देखो, ऑफलाइन एग्जाम जिसने दिया था बच्चे ने, उसको तो श्योर है कि उसकी यू एम सी नहीं बनी है, क्योंकि फ्लाइंग आती है, सुप्रिटेंडेंट आता है, वही यू एम सी बनाता है। जब वो कुछ बना ही नहीं है तो उसको यू एम सी नहीं है, तो वो तो श्योर हो जाइए। दूसरी बात आती है ऑनलाइन मोड से। जिस बच्चे ने ऑनलाइन मोड से एग्जाम दिया था और ये मैसेज आपको शो कर रहा है, मे भी उन्नीस बीस परसेंट चांसेस हो सकते हैं कि यू एम सी कंसिडर हो, क्योंकि सॉफ्टवेयर उठा लेता है। अब इस पर ज़्यादा घबराने की बात नहीं है। दूसरा पार्ट हम लेते हैं, अब सेकंड पार्ट की बात करते हैं, यू आर नॉट रजिस्टर्ड. अब इसका मीनिंग क्या है? यू आर नॉट रजिस्टर्ड का मीनिंग ये है, आपने बीएड का एडमिशन लिया, अपने डॉक्यूमेंट कॉलेज में सबमिट करवाए, उसके बाद यूनिवर्सिटी में वेरिफिकेशन के लिए आपके डॉक्यूमेंट जाते हैं। आप देखना सभी बच्चे, जब आपका एडमिट कार्ड इशू किया गया था यूनिवर्सिटी की तरफ से, तो उस पर किसी का भी रजिस्ट्रेशन नंबर मेंशन नहीं था। पी आर नंबर जिसको बोलते हैं, पी आर नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर मेंशन नहीं था। ठीक है, दो बातें हैं। जिस बच्चे को एडमिट कार्ड मिला है, आप चेक भी कर सकते हैं, जिस बच्चे को अपना एडमिट कार्ड मिला है बीएड फर्स्ट ईयर का, तो उसमें देखो पी आर नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर एक ही बात होती है, तो वो है या नहीं, वो किसी के एडमिट कार्ड पर नहीं मिलेगा क्योंकि यूनिवर्सिटी ने तब तक जारी नहीं किए थे। तो रोल नंबर वैसे ही इशू कर दिए थे। उसके बाद यूनिवर्सिटी ने क्या किया, जो आपके डॉक्यूमेंट एडमिशन के टाइम पर सबमिट होते हैं उनको वेरिफिकेशन करती है। तो वेरिफिकेशन इस प्रकार से करते हैं कि कोई भी मार्कशीट आपकी यूनिवर्सिटी में गई है तो आपके डॉक्यूमेंट जो पोर्टल अपलोड होते हैं वो क्लियर है नहीं है। यदि क्लियर नहीं है तो आपकी डेफिशिएंसी लगा दी जाती है। यदि आपकी फाइनल ईयर की मार्कशीट जो कंसोलिडेटेड मार्क्स होते हैं यदि वो भी डीएमसी अपलोडेड नहीं है उसको भी डेफिशिएंसी में काउंट कर लिया जाता है। फिर उसके बाद आता है माइग्रेशन। यदि माइग्रेशन भी आपका यूनिवर्सिटी में सबमिट नहीं है तो उसको भी डेफिशिएंसी में काउंट कर लिया जाता है। तो जिस बच्चे की क्लियर जो इमेज है आपके डॉक्यूमेंट्स की अपलोड नहीं है उसकी डेफिशिएंसी है, फर्स्ट बात। सेकंड बात, किसी बच्चे की कंसोलिडेटेड डीएमसी नहीं आए थे उस टाइम तक जब उसका एडमिशन हुआ था और बाद में आई है और उसने यूनिवर्सिटी में नहीं सबमिट की है तो उसकी भी डेफिशिएंसी है, क्योंकि यूनिवर्सिटी कंसोलिडेटेड रिजल्ट मांगती है। तो कंबाइंड डीएमसी जो एक आती है ना लास्ट में, तीनों साल का रिजल्ट होता है बीए का, जो भी आपका ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन होती है, वो कंसोलिडेटेड मार्कशीट होनी चाहिए। यदि किसी बच्चे की नहीं आए थे एडमिशन टाइम पर तो वो भी डेफिशिएंसी में यूनिवर्सिटी ने काउंट किया। थर्ड इंपॉर्टेंट बात है माइग्रेशन। किसी का माइग्रेशन सबमिट नहीं है उसको भी डेफिशिएंसी में काउंट किया है। ये तीन डेफिशिएंसी है जिसकी वजह से ये मैसेज आपको आ रहा है। तो अपने सभी बच्चे इस चीज़ को वेरीफाई करें कि जो भी डेफिशिएंसी डिस्क्रिपेंसी यूनिवर्सिटी ने आपको लगाई है वो कॉलेज से पता कर सकता है अपने बच्चा कि मेरा माइग्रेशन जमा है। माइग्रेशन का तो सभी को पता है, पहली बात माइग्रेशन का सभी को पता है कि मेरा सबमिट है या नहीं है। दूसरी बात, कंसोलिडेटेड डीएमसी मेरी सबमिट है या नहीं है, दो बातें आपको कंफर्म करनी है। तो यदि वो नहीं है तो वो जमा करवाएं, उसके बाद आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। ठीक है, घबराने की कोई बात नहीं है। You are not registered का मतलब ये है कि आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो जनरेट नहीं किया है यूनिवर्सिटी ने अभी तक। जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट हुआ उसी का रिजल्ट वेबसाइट पर शो कर रहा है। तो अपनी डिस्क्रिपेंसी कॉलेज से पता कीजिए, जो भी डिस्क्रिपेंसी है उसको डॉक्यूमेंट कॉलेज में सबमिट कीजिए, जिस भी कॉलेज में आप पढ़ते हो, और अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने के बाद वो कॉलेज वाले यूनिवर्सिटी में सबमिट करेंगे, उसके बाद आपका रिजल्ट आ जाएगा। घबराने की कोई बात नहीं है, ज़्यादा पैनिक ना हो, टेंशन ना ले, रिजल्ट आपका फिर डिक्लेयर हो जाएगा। यदि फिर भी आपको कॉन्फिडेंशियल रिजल्ट लेना है तो आप पर्सनल यूनिवर्सिटी में जाइए, अपना कॉन्फिडेंशियल रिजल्ट वहाँ जाकर निकल सकते हैं। ठीक है, तीन बातें आपको बताइए, फिर भी कोई इशू आपको आता है तो वो पूछ सकते हैं आराम से। ठीक है स्टूडेंट्स, बाकी कोई इशू नहीं है। कोई भी कोर्स है, यही है नहीं कि बीएड के रिजल्ट में ये हो रहा है, किसी भी कोर्स में यदि ये मैसेज आता है सभी के लिए यही एक क्राइटेरिया होता है रिजल्ट ना आने का, ये मैसेज जो शो होता है इसका नहीं आने का। तीन ही बातें होती है, या तो आपकी कंसोलिडेटेड मार्कशीट सबमिट नहीं है जो एडमिशन टाइम पर आपने वैसे लास्ट ईयर की सबमिट कर दी, कंसोलिडेटेड मार्कशीट नहीं सबमिट हुई थी, दूसरा आपका माइग्रेशन सबमिट नहीं है, ठीक है, वो आपने चेक करना। तीसरा कोई भी आपको क्राइटेरिया है वो एलिजिबल नहीं थे लेकिन आपने फिर भी डॉक्यूमेंट में छेड़छाड़ करके वो अपलोड कर दिया, ब्लड डॉक्यूमेंट गया, इमेज क्लियर नहीं है उसकी वजह से। तो जिस बच्चे का भी रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट नहीं हुआ, जिस बच्चे का भी रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट नहीं हुआ है तो उसका ऐसे मैसेज आया हुआ है, ठीक है। तो घबराने की कोई बात नहीं, अपने जो भी डिस्क्रिपेंसी आपकी जो भी डेफिशिएंसी लगी हुई है वो कॉल से पता कीजिए और उसको डॉक्यूमेंट को आप सबमिट कीजिए, आपका रिजल्ट आ जाएगा। फिर भी कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं, कोई और आंसर ले सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो ये इन्फॉर्मेशन थी, तो पैनिक ना हो, आराम से एंजॉय कीजिए, रिजल्ट आपका सेफ है। Okay, thank you. Like the video and do maximum subscriber. Okay students, share also, uh, share the video and like the video also, and share to your friends group also. Okay students, thank you.